नमस्कार जी, कैसे हो आप? तो आ जाइए मेरे आज के वीडियो में। आज का वीडियो बहुत ही स्पेशल है because आज मैं suit ki cutting करने जा रही हूँ और मैं मुझे लगा कि मैं आप लोगों के साथ भी क्यों ना शेयर कर लूँ। तो तो सबसे पहले तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना और लाइक शेयर ज़रूर कर देना। मुझे पता लग जाएगा कि मेरी वीडियोस को कौन-कौन देख रहा है और कहाँ से देख रहे हो आप, ये भी कमेंट में ज़रूर बता देना। तो सबसे पहले ये डिज़ाइनर सूट है, इसमें छोटे-छोटे स्टोन लगे हैं तो मैं यहाँ पे प्रेस कर दे रही हूँ और इसमें मैं अच्छे से प्रेस कर दूँगी और जो सेट हो जाए इसका जो भी डिज़ाइन है वो बैठ गया है बिल्कुल से। आ, कपड़ा आपको दिख रहा होगा कितना प्लेन हो चुका है। उसके बाद मैं यहाँ पे पिन की हेल्प लूँगी और उससे इसका फ्रंट और बैक अलग कर दूँगी because इसको हम अलग-अलग ही कटिंग करेंगे। तो आप मेरे आज की वीडियो में बने रहिए, बिल्कुल भी स्किप मत करना, आप मेरे साथ जुड़ के रहो। कुछ कमी पेशी लगती है तो आप कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं और साथ के साथ अगर आपको अच्छी लगती है तो लाइक कर दीजिए, नहीं तो आप डिसलाइक भी कर सकते हो। तो उसके बाद यहाँ पे मैंने फ्रंट का जो पार्ट है वो अलग कर दिया है और बैक का अलग कर दिया है। साथ में यहाँ पे जो फ्रंट गले में पट्टी यानी लेस लगी हुई थी उसको भी मैं निकाल दे रही हूँ अभी और मैं बाद में इसको भी सेट कर दूँगी। और पहले मैं कटिंग कर रही हूँ, तो आप आइए देखिए यहाँ पे किस तरह से करूँगी। सबसे पहले मैंने यहाँ पे जो बंद साइड है वो अपने साइड रखा है, ओपन साइड मैंने बाहर की साइड रखा है यहाँ पे। और मैं यहाँ पे लेंथ की लेंथ का मार्क सॉरी लेंथ का मार्क कर दे रही हूँ। और जो उसके बाद एक्स्ट्रा कपड़ा है, एक्स्ट्रा ऊपर का फैब्रिक मैं निकाल दूँगी, आ, आप देख सकते हो। तो प्यारे व्यूअर्स, आपका हाथ जोड़ के आपसे रिक्वेस्ट है कि आप बिल्कुल भी स्किप मत करना। और यहाँ पे मैंने मेज़रमेंट एक बार लिख भी दिया है, आप देख रहे होंगे। तो जो छाती का नाप है वो है थर्टी फोर और कमर का है थर्टी थ्री और जो हिप है वो है थर्टी नाइन। और उसके बाद मैं कपड़े पे निशान लगा रही हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने जो ऊपर शोल्डर है वहाँ पे मैंने सेवन और सेवन नीचे को लेना है और सेवन ऊपर को ले, लेना है। और इसी तरह से मैं तीन रो में डिवाइड कर दे रही हूँ। यहाँ पे फर्स्ट तो लगा ली है, उसके बाद सेकंड रो भी लगा ली है, एक तीसरी भी लगाऊंगी जिसमें कि हमने तीनों नाप, पहले नाप में तो हमने यहाँ पे छाती का नाप लेना है चौथा भाग करके, उसके बाद मैंने यहाँ पे कमर का लगा देना है और उसके बाद हिप का लगा देना है। और जो जितनी लेंथ है वो नीचे तक पल्ले पे आप देख सकते हो, आप यहाँ पे नीचे तक ले जाना है पूरी लेंथ। और जो पल्ले का साइज़ होता है वो हिप के साइज़ से दो इंच एक्स्ट्रा होता है, बस इससे ज़्यादा नहीं होता है। तो प्यारे व्यूवर्स, यहाँ पे मैंने फ्रंट जो फ्रंट कमीज़ का पहला पल्लू था वो काट लिया है। अब मैंने बैक वाला कटिंग करना है, तो हमने जो पहला कटिंग करा था उसी को हम फैब्रिक पे फैला देंगे अच्छे से और इसी के हिसाब से कटिंग करेंगे। तो फ्रेंड्स, आपने ध्यान रखना है जब भी आप कटिंग करते हो तो आपको दो इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक छोड़ना पड़ता है सिलाई के लिए, इससे कि हमारी जो फिटिंग होती है कम ज़्यादा करने के लिए इजी रह जाएगा। तो इस तरह से मैं यहाँ पे पहले अच्छे से बिछा रही हूँ कपड़ा और उसके बाद कर दूँगी कटिंग। तो फ्रेंड्स, आप इस तरीके से आप भी अपने घर पे कर सकते हो। आजकल बहुत ज़्यादा रेट हो गया है कपड़ों की सिलाई का भी, तो आप अपने घर में भी सिल सकते हैं, अपने लिए भी सिल सकते हो और अगर आप बिजनेस के पर्पज़ से करते हो तो भी आप इस तरीके से कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो व्यूवर्स, अगर आपको आज का वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको कहीं परेशानी आ रही है तो आप कमेंट करके वो भी मुझे बता दीजिए, मैं आपके लिए अच्छी सी अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश करूँगी, लेकिन मुझे पता होना चाहिए कि आपको कहाँ प्रॉब्लम आ रही है। तो thanks for watching, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए और स्वस्थ रहिए।